MP में चुनाव से पहले अब ABP सी वोटर का ओपिनियन पोल सामने आया है। इस ओपिनियन पोल की माने तो इस बार राज्य में बदलाव हो सकता है। एबीपी सी वोटर के सर्वे की माने तो MP में लड़ाई काफ़ी कांटे की है, लेकिन बहुमत कांग्रेस को मिल सकता है। एबीपी सी वोटर के ओपिनियन पोल के मुताबिक प्रदेश की 230 विधानसभा सीटों में से BJP को 99 से 111 सीटें मिल सकती है, जबकि कांग्रेस को 118 से 130 सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं अन्य के खाते में 0 से 2 सीटें आ सकती है। संभागों के हिसाब से ओपिनियन पोल के आंकड़े देखे जाए तो मध्य प्रदेश के चंबल क्षेत्र में कांग्रेस को बहुमत मिलता दिखाई दे रहा है। सर्वे के मुताबिक चंबल क्षेत्र में कुल 34 सीटें हैं, जिसमें से कांग्रेस को सबसे ज़्यादा 26 से 30 सीटें मिलने का अनुमान है। यहां BJP के खाते में 4 से 8 सीट, अन्य के खाते में 0 से 2 सीट जाने की उम्मीद है। मध्य प्रदेश बघेलखंड रीजन में भी कांग्रेस को बहुमत मिलता नजर आ रहा है। सर्वे के मुताबिक यहां के कुल 56 सीटों में से कांग्रेस को सबसे ज़्यादा 32 से 36 सीट, BJP को 19 से 23 सीट मिलने का अनुमान है। मध्य प्रदेश की महाकौशल रीजन में कांटे की टक्कर दिख रही है। यहाँ की कुल 42 में से कांग्रेस को सबसे ज़्यादा 22 से 26 सीटें मिलने का अनुमान है। इस रीजन में BJP को 16 से 20 सीटें मिलने की उम्मीद है। अगर बात करें MP के भोपाल रीजन में कुल 25 सीटों की, तो यहाँ BJP को 18 से 22 सीटें के साथ बढ़त मिलती नजर आ रही है। वहीं इस क्षेत्र में कांग्रेस को सिर्फ 3 से 7 सीट मिल सकती है, जबकि अन्य को 1 सीट मिलने की उम्मीद है। मध्य प्रदेश के निमाड़ रीजन की बात करें तो यहाँ कांग्रेस BJP आगे नजर आ रही है। सर्वे की माने तो इस क्षेत्र की कुल 28 सीटों में से कांग्रेस को 14 से 18 सीटें और BJP को 10 से 14 सीटें मिलने की उम्मीद है। MP के मालवा रीजन में कुल 45 सीटें आती है। सर्वे की माने तो यहाँ BJP आगे नजर आ रही है। यहाँ BJP को 26 से 30 सीटें और कांग्रेस को 15 से 19 सीटें और अन्य को 0 से 1 सीटें मिलने का अनुमान है। आपको बता दें, ये सर्वे ABP सी वोटर का है। MP Tak इस सर्वे की कोई पुष्टि नहीं करता है। ब्यूरो रिपोर्ट, MP Tak.